कि अच्ट एंग प्रूम यियक डाज Ke wash य्यज विडीयो में हम बात करने वाले हैं निफ्टीय देख तो वह क्लोजिंग मिलाई 2512 कि असपास लेकिन क्या मार्केट सस्टेन कर रहा है मार्केट तो सस्टेन करने का नाम ही नहीं ले रहा है मार्केट उपर जाता है इसके बाद यह विक क्यों छुटा है यह विक कैसे चुटा है पहले मार्केट उपर किया उपर जाने का नाम ले रहा है लेकिन प्रॉपर से उपर नहीं जा पा रहा है मार्केट सो ऐसे मैं क्या ही कर सकते 2222 एक्सपेटड है उपर की साइड में मुझे लगता है जब तक मार्केट प्रॉपर से प्राइस क्रियेट नहीं करेगा चाहे वह बुलिश प्राइस हो चाहे वह प्राइस बीयरिश हो मार्केट जब तक प्रॉपर से प्राइस चेट नहीं करेगा ना बुलिश ब्रियरिश तब तक एक ट्रेंडिंग मुँझ, वन साइड का ट्रेंड देखे हुए कितने दिन हो गये मार्केट ट्रेंडिंग मुझ नहीं किया, इस दिन डाउन चाड का एक मुमेंट किया यह थोड़ा सा ट्रेंडिंग रहा लेकिन उसके बाद से यहां पर एक दो तीन चार पांच छे साथ आट नो दस दिन हो गया है कि मार्केट ने कोई अच्छा मुमेंट ही नहीं किया है इसे मार्केट में आप लोगों का रिस्पॉंसिबिलिटी है आपका पैसा बचाना आपको ट्रेड लिमिट भी डिसाइड करना पड़ेगा वनली आपका जो ट्रेड लिमिट रहना चाहिए एक या दो रहना चाहिए उसके उपर बिल्कुल मत जाओ गाइस जहां पर पांसो मोमेंटम करना चाहिए लेकिन क्या मोमेंटम कर रहा है इस तरह से मोमेंटम करेगा तो यह किसी को खाने नहीं देगा क्या मार्केट खाने दे रहा है किसी को मार्केट खाने ही नहीं दे रहा है बिल्कुल मार्केट अच्छा मोमेंटम नहीं कर रहा है ठीक है अभी इसके ल फॉलो करके गया है 22220 के आसपास बिलकुल भी नहीं हाँ अपना पिछला प्राइस अक्षन की तोर पे केसे देखा जाता है कि अपना जो पिछला लो है पिछला जो सपोर्ट है वह यह आइर बेस्क्रियेट कर रहा है हर दिन हाइर बेस्क्रियेट हो जाओ हर दिन बैस की कि यह भी बात रहेती है लेकिन हम बिर के तब तक नहीं रखेंगे जब तक कि मार्केटले सपुट लेवल नहीं तोड़ता है आप पडेख आप ही खुद देखोगी तो एक भी सपूट को तोड़ा नहीं है एक भी support को तोड़ा नहीं है तो हम bearish view चाकर भी नहीं बना सकते उपर ऐसे slow जा रहा है तो मजा नहीं आता है लेकिन नीचे आने के लिए proper से support level भी तो तूटने चाहिए एक भी support level तोड़ा नहीं पा रहा है फिर at least resistance को proper तरीके से निकाल ले रजिस्टन्स को भी नहीं निकाल पा रहा है आप की देखो इस दिन भी नीचा के close कर दिया इस दिन भी नीचा के close किया बतलब हमार्केट उपर जा रहा है उसलब नीचा के close करता है फ्रीमियम नहीं होते ट्रेंडिंग मुमेंट अगर हम लोगों को चाहिए तो एक बार नीचे आकर ट्रेंडिंग मुमेंट कर दिना चाहिए और उसके बाद बुलिश बने और देन एक मुमेंट करें इसा ही चलता रहेगा मार्केट ट्रापिंग ओन रहेगा 22222 की अगर हम उपर जाते 22222 की उपर जाते तो हमने एक टार्गेट एक्सपेक्ट किया है 2400 का 2444 मुझे एक्सपेक्टेड 200 पॉइंट का वह 200 पॉइंट आट लिस साइडवेज होके कंप्लीट नहीं होने चाहिए लेकिन इसमें प्रीमियम नहीं इंकरीज होता है अगर 200 पॉइंट टार्गेट अच्व करके देगा तो इसमें मजा नहीं आएगा इसमें प्रीमियम नहीं बढ़ेंगे ठीक है अगर इसको नीचे आना तो पहले आज का सपोर्ट लेवल तोड़ना पड़ेगा 22,050 का लेवल तोड़ता है तो एक्सपेक्ट रहेगा 21,870 तक यह जो नेक्स सपोर्ट लेवल यहां पर यह 22,050 का लेवल अगर तोड़ता है 21,877 तक हम लोगों को एक्सपेक्टेशन इसमें देख रहें को मिल सकता है छलो थोड़ा सा निफ्टे बैंक का कोशिश करते रिड करने का इसका भी सेम थिंग है इसमें भी एक सपोर्ट के पास आ गया यहां से लेकिन यह कैंडल प्रॉपर सपोर्ट पर नहीं है प्रॉपर सपोर्ट पी जिस त कोई चैडल नहीं है उसके बाद मार्केट ऊपर जी जान लगा के जाने का कौशिश टो कर रहा है लेकिन क्या यह से एवन नहीं कर पा रहा है उपर की साइड में उपर जाता है उपर जाता है तुपर लिक छोड़िता है उपर जट देता है सब्सक्तल कर रहे है क्लियर मार में को 47200 तक निफटे बैंक का टारगेट मुझे 4700 222 तक मुझे निफटे बैंक का चारगेट अभी कल हम थे श्रम। थेरो दिए 4606-107जिका ए तो Queen鬼 phải दो क्सें कर रहे हैं जाते कर रहे तो 47,222 का ऐसे से ऑच्षों नहीं हो जाना चाहिए अच्छा सा कारगे तो वहां पर मज आ है Сам такие एक डिन Gle embraced आसका मार्केट में सेलर है कमा रहें और कोई कमा ले रहा है अगर कोई कमा ले रहा है जैसे स्क्ञालपिंग वगेर हार करके तो गइस रिक्वेस्ट है आपका पैसा सेव कर लो बहुत जादा इंपॉरेंट आपका पैसा सेव करना एक चीज वीडियो को लाइक कर देना है पहले वह आपके लिए बहुत इंपॉरेंट हमारे लिए भी मोटिवेशन रो जाता है तो प्लीज लाइक करना है अभी निफ्टी बैंक को टार्गेट 47,200 तक पॉसिबल टार्गेट है कल भी हमारे लिए वही टार्गेट था वह स्लोव एंस्टेडी करके वहाँ पे जा रहा है इतना स्लोव एंस्टेडी कल भी हो कल भी तो से निकालता है तो स्कूल जा निकाले इस निकालने का चांसे इसन नहीं यहां पे चांसे लिए तो यहां पे बाहर बाहर आउगी ऐ तो यहां पे जो राएगा 47,200 हा들 that में लेख झाहें most c क्योंकि रहता है वहाँ पे आपके चांसे लास के वह रहता है वह मार्केट के बैर मैं नहीं सोचना होते है सब्सक्राइब करना तो 30 पॉंट का रहएगा हाँ अगर यह इस लेवल के पास रुप कर कल ये लेवल को निकाले मांन लो नीचे से आया बुलिश प्राइजक्षन बनाके यहां पर रुका है और इन लेवल को निकालने के लिए नीचे इसने इंडिकेट कर दिया सपोर्ट के पास बुलिश प्राइज एक्षन बन गया सपोर्ट के पास तो ठीक है बहुत मज़ा आ जाएगा फिर मार्केट में मार्केट में तो एक ट्रेंडिंग मों को देखने को मिल जाएगा नीचे आना है अगर इसको तो इसको सपोर्ट लेवल ब्रेक करने पड़ेंगे सपूर्ट लेवल के अगर इसके लिए बात करें तो इसके लिए जो सपूर्ट लेवल है पुट 6500 का सपूर्ट लेवल है जब तक मार्केट एक बड़े रेंज में घुम रहा है तब तक इससे बड़ी उमीद हम लोग नहीं रखेंगे आप लोग खुदी ध्यान दो कितना ब तो उतने में मार्केट से साथ जोड़के दूर रहो जाता लालच में आप लोगों को देने भाले नहीं हुँ क्योंकि अलड़े बहुत सार लोग लोग को अपलों को ठीक है फोलेगा लायू में हम देखेंगे अगर अगर बोल रही हूँ एक मोमेंट अगर फ्लो में जाता वीडियो अच्छा लगए तो लाइक करना है तैनल पर नहीं हो तो सब्सक्राइब भी करना है चलो जल्दी मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में थैंक यू गई जहिन रादे रादे जैशी कृष्णा